राधे कृष्ण की ज्योत अलोकिक तिनों लोक में छाई रही है भक्ति विवश एक प्रेम पूजारन फिर भी दीप जलाए रही है खृष्ण को गोकुल से राधे को बरसाने से बुलाए रही है दोनों करू स्वीकार कृपा कर जोगन आरती गाए रही है नमस्कार दोस्तों मैं उर्श अगवात आम दलाओ अटेक्शन कोच मोट्यशन स्पिकर बहुत बहुत स्वागत करता हूं मस्त वाली सकसे स्टोरी में दोस्तों شुरूात में ये मैंने क्यों गाया ना इसका राध अंत में बताऊंगा अंत में बताऊंगा तब तक सकसे स्टोरी पूरी देखना बहुत सुन्दर सकसे स्टोरी है without wasting any further time, शुरू करते हैं आज की success story. सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बल आइकन को ओन करिए क्योंकि ऐसी वीडियो आपकी वाइबरेशन के लिए बहुत जरूरी है तभी तो जिन्दकी बहतर नहीं खूप सुरत बनेगी साथी साथ love problem चल रही है प्रेम की नहीं पार नहीं हो रही है तो ये रहे health line के number आज ही अपनी problem बेज़े जिन्दकी बहतर नहीं जिन्दकी खूप सुरत बनाइए चले फड़ावट से success story पढ़ते हैं याद है न शुरू में कुछ गाया है गुन-गुनाया है आपके काम का है लिख के देता हूँ ये वाली चीज करना टैक्निक के रूप में मज़ा आएगा तो चलो पहले success story पढ़ते हैं फड़ावट से प्रणाव रिशप सर मेरा नाम दिपानजली शर्मा है I'm feeling so great to write my success story as I have manifested the love of my life with your help मैं मतुरा से बिलॉंग करती हूँ सर बाकी लोगों की तरह नॉर्मल चाइल्फूड नहीं था मेरा I was very young when I lost my mother उनके जाने के बाद मेरे पापा ने दूसरी शादी करी मेरी फैंबली फाइनशली स्टेबल है लेकिन मुझे उनसे कभी emotional support नहीं मिल पाया मैं बचपन से ही वैशनव हूँ क्रिशन जी को बहुत follow करती हूँ नित्य सेवा करती हूँ फैंबली में सिर्फ मेरे बड़े भाई हैं जो मुझे समझते हैं कॉलेज में आने के बाद रितेश से मेरी मुलाकात हुई वो मेरी हर बात सुनते थे समझते थे और मेरे लिए emotionally available रहते थे ऐसे ही बात करते करते हमें प्यार हो गया लेकिन मेरी family बहुत strict Brahman family है I was really scared कि किस तरह से हम future में साथ होंगे I strongly believe in law of attraction and मैं पहले से ही रिशप सर की वीडियो को follow करती थी मैं 369 टेक्निक फॉलो करती थी family issues को solve करने के लिए for my love life I want to be sure that is why मैंने helpline पर बात करने की सोची मैंने helpline पर अरणव सर से बात करी मैंने helpline पर अरणव सर से बात करी उन्होंने मुझे रिशप सर के साथ एक session लेने के लिए कहा तो मेरा रिशप सर के साथ session हुआ रिशप सर ने session में मेरे से बात करी session में मुझे जो सारी चीजे बताई वो सारी चीजे मैंने follow करी मैंने वो हर चीज पुरी श्रद्दा के साथ follow की जो रिशब सर ने मुझे करने के लिए कहा और जो चेंजिस थे वो दिखाई देने लगे जनरली मेरे पापा मुझसे हमेशा गुस्वे में ही बात करते थे उन्होंने मेरे लिए कभी अपना प्यार या केर शो नहीं करी लेकिन सेशन के बाद और वो सारे अनुष्थान खत्म करने के बाद उनके बिहेवियर में एक पॉजिटिव चेंज मैंने एक्सपिरेंस किया और ये चेंज मैंने सेशन के exactly next day से महसूस किया था जब मैंने पापा को रितेश के बारे में बताया तो पापा ने कहा कि उनकी family को घर पे आके बाद करने के लिए कहो रितेश भी ब्राम्मन थे तो इतनी ज़्यादा परेशानी नहीं होती लेकिन मेरी family वैशनव ब्राम्मन है रितेश वैष्णव ब्राह्मन यानि कि कृष्णा जी की नित्य सेवा नहीं करते तो मुझे बहुत चिंता होती थी I still remember कि रिच्वल्स करते हुए मुझे 9 दिन हुए थे जब रितेश की फेमिली हमारे घर आई हमारे रिच्टे की बात करने दोनों फेमिलीस के बिच बहुत अच्छे से बात हुई Finally हमारा रिच्टा पक्का हो गया रितेश के पैरंस ने मुझे शगुन भी दिया उस दिन जो भी हमारे घर पे मैंने देखा वो मेरे लिए किसी मैजिक से कम नहीं था Finally I was getting married to the love of my life रितेश ये सब सिर्फ रिचप सर आपकी वज़े से possible हो पाया अरनव सर आपकी वज़े से हो पाया I can't thank you enough in words आपने मुझे मेरी लाइफ की सबसे बड़ी खुशी दी है आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं प्लीज इसे continue रखें Krishna आपको और success दे Thank you so much for everything जब भी मतुरा आना हुआ आपको घर जरूर आना पड़ेगा sir Jai Shri Krishna सबसे पहले Jai Shri Krishna Hare Krishna मेरे प्यारी बहन सबसे पहले मैं यही कहना चाहूँगा कि सारा का सारा चमतकार Krishna कनिया का है मैं केवल और केवल एक माध्या हूँ सकता हूँ लेकिन मैं बहुत खुश हूँ बहुत प्रसन हूँ कि finally आपको मनजिल मिली पिता जी मान गए बस अब इंतजार है कि शादी के बाद आपकी एक success story आए हम फिर सो इसे share कर पाए मेरे प्यारे students जो भी यहां तक्तिके हैं जो शुरूआत से सोच रहे थे success story के बाद बहुत अच्छी चीज मिलेगी तो वो सुनिये session में जब मैंने देखा तो वो बहुत रो रही थी बहुत परेशानी अब यह तो मुझे पता था वो वैश्नव है वो मैने कहा के चली आप बंब करिए år अब गोपी चंदन लगाई एप बंब करके उन्होंने श्वाई्स किया कि मैंने गोपी लगा यह वो तुलसी की माला कंठ माला मैंने पहनी हुई है कंठ माला पहन के मैं कृष्णा जीके सामने खड़ी हूं उनकी नित्य सेवा कर रही हूं आरती कर रही हूं साथ में रितेश खड़े हैं और पीछे पिता जी आशिरवात दे रहे हैं और कौन सी स्तुति गा रहे हो आप कृष्ण जी और राधा जी को दिखके राधे कृष्ण की ज्योत अलोकिक तीनों लोक में छाई हुई है भक्ती वीवश एक प्रेम पुजारन फिर भी दीप जलाए हुई है इसके बाद जो मुस्कुराहट मैंने देखी वो मुस्कुराहट में एक चमतकार था एक मैजिक था और वो मैजिक उनके साथ अगले दिन हुआ पापा में भी चेंजिस दिखाई देने लगे तो भई अगर कोर्स नहीं जोइन कर पा रहे हो थोड़ी कंडिशन खराब चल द सकते हो बगवान का इश्वर का सहारा भी ले सकते हो अपने प्रेन के साथ यह चीज़ शेर करना चाहता था बहुत सारे लोगों को फाइदा करेगी कमेंट मैं आ रहा हूं जानने के लिए क्या इसे फॉलो करोगे या नहीं जै हिंद जै भारत एंड जै श्री कृष्णा